एक दुखिया की सुनाता हम ये दास्तान है, सिरीबाला जी का ध्राम ये कितना महान है एक दुखिया थी गरीब पूटा खांदान था, बीमारी से पढ़ी उसका परिशान था बगल में पड़ोशी बड़ा बेइमान था, करता था तंत्र विद्या बड़ा सैतान था देखी कमाई इनकी तो इनसे जल गया, जब फुचना बन सका तो इन पे जादी कर गया करवाया था इलाज मगर फर्क नपाया, फिर तंत्र मंत्र में भी पैसा फूग आए एक संद ने उन्हें फिर रास्ता बता दिया, बाला जी के धाउं जाने का सुझाव दे दिया लेकर के अपने पती को महदी पुर जाओंगी, महिमा सुनी है मैंने भी बाला जी के धाम की, मैं भी जलाओंगी जोती बाला के धाम तुने लूट लिया मेरा क्यों संसार, बाला जी तुने लूट लिया क्यों मेरा संसार तुने लेकर दूना की है, हम तेरे दौर आये पति बतनी प्यार से पर लुट गईयो पाला जी में तेरे दौर पे अप दिखाओ, लूट लूट खाओ, प्रभू अपनी महिमान इतताश करता है... मैं ने पास्ती आपने में जैनी में जैनी में ऑफालोगे जैनी, जैनी में जैनी, वुल्चक्राइब तेमिन रहा जैनी, इस अवालोगे नुट हो जैनी, यहापने जैनी, जैनी होताँ दाचरा करुआई है बातनी है जम्हें बेंगी तरफी तेरे दाम से दुनिया से मैं क्या खाहूंगी जाके तेरे दाम से जीकर दोगने के मज़नियों को तोड़कर देख अपनी चान तेरे दर्व सर्पाई तोड़कर देख कित्री आम उच्छ लोग वहाँ आ गए पंडे और उजारी सभी उसको समुझा रहे जो भी समुझाएं उसे वो अत्रों से मारती जो पहँ दोगनी की तरह वो दीछ बाती पहा जो गई वो पगली उसने कप्ड किये कारणा पाल अपने नोच के बाला से कैदी बार बार लो दिखाओ, लो दिखाओ, रभू अपने महिमा लुट गई मैं अभागन, यहाँ पह यहाँ यहाँ पह लुट गई मैं अब दिखाओ रभू अपनी महिमाद उट गई मैं अबागन यहाँ पे उट गई मैं अबागन यहाँ पे जो लोग महंदी पुर जाते हैं वो सब जानते हैं कि बाला जी की महिमा कितनी सची और कितनी महान है इराद बनके हैं बन बनके विगर जाते हैं वही महंदी पुर जाते हैं जिन्ह बाला बुलाते हैं आस बहे मुर जाया फूल सा है बदन भूक और प्यार से हिरते में होती थी जलन होती बेहुस कभी गिरती थी उपार बार हो गई बेचान फिर भी मानती नहीं तिहान देखके उस दुखिया का हाल एक महें तुहाँ आएं बाला जी का जल उसके मुह में डाला और चीटा मार कर उससे बोलें हाल क्या है बेटी सुना मुझको यहां बैटिकर किस लिए तुभू रही है इस तरह से बेखबर रो के कहें बाबा मेरा पूट गया भाग है आज मेरा इस जहां से लुट गया सुहाग है बोले बाबा बेटी जरा आसु अपने धाम ले प्रेम से इक बाद सिरी बाला जी का नाम ले शर्णों में अरची लगा बाला सिर्थ भर याद कर कहना मेरा बाला जी घर पिर आवाद कर शीख के बूली बाबा चुट तेरा ज्यान है इस चहां में इस परना कूवी भगवान है हाथ में पंतर उटा बाबा के बरसान लगी शीख के वह पगली दर्दे अपना सुनाने लगी लो दिखाओ लो दिखाओ प्रभू अपनी महिमा लुट गई मैं अभासन यहाँ पे यहाँ पे लुट गई मैं अभागन यहाँ पे अब दिखाओ प्रभू अपनी महिमा लुट गई मैं अभागन यहाँ पे लिट गई मैं अभाग यहाँ पे वो संद बाबा कौन थे वो दुखिया नहीं पैचान पाई क्योंकि वो बेचारी पती के कम में इतनी चूर थी कि पगली हो करके किदर हुदर भाग की कभी पत्तर उठागे लोगों के सर को भोड़ दी कभी बेवोस हो करके गिर जादी संकट ने इसके पती को बेचान किया फुशहाल खरतवा परेशान कर दिया जो भी इसके पाँ से आखा पीचे उसके दोड़ थी हाथ में पत्तर उठा के सर किसी का पूर थी जीक के बूली तु सच्चा बाला बलवान है घर्पती को जिन्ता तुझे राम जी की यान है क्या मिला निरताई तुझे सुभाग मेरा लूट कर जगला चुल हूँ पया दिल मेरा तो तूट कर है अगर सच्चा बूख को सामने आता नहीं कैसी है महिना तेरी क्यों हमको दिखाता नहीं बाला की चौब घट में सर्ब उड़ती थी बार बार भूट गया धाता उसका कून की बहती है धार आज तेरे द्मार से पती बुले के जाऊंगी अगर ना सुनी तो तेरे धाम पे मर जाऊंगी हो गई बेहोस अपने होस फिर वो गई थोड़ी तेर मैं एक खटी भीड वहा हो गई कहते हुझे लोग ये पगली पिचारी मर गई लगता है दुनिया से ये किनारा कर गई बाला के मंतिर से फिर आवाज आई कान में भाग्यवान आखों बोले कोई किस के ध्यान में प्रेंशित वाला जी की जैजैकार बोलते ओ दिवानी पकली अपनी आखे अब तो भोलते खोली आखों चमतकार देखा बड़ी सोच मैं पाया उसने खुद वो अपने पती की ही गूत मैं बोली पती से भूया ये कैसा चमतकार है मुस्मुरा के भूला ये बाला जी का दरबार है सुखते हुए भाग को ये पन में ही केलाते हैं बरसों के बिच्डे आप ही मिलाते हैं हमें मार दिया था कुछ संकट सैतान ने दिया हमें जीवित एक संत जी महान ने पती बोला भागमान मैं तो सो रहा था मौत की नीन में एक लंबे चोड़े महंत ने मुझे जगाया बोले अब तेरी पत्नी वहाँ बैठी तेरा इंजार कर रही है उस महंत के सर से खून की धार बह रही थी मैंने पूछा महाराज ये खून आपके सर से क्यों बह रहा है तब महंत कहने लगे मैंने उस संत से फिर पूछा है बार बार क्यों तुन्हारे सर से बाबा पहे खून की ये था कैसे बाबा चोट लगी ये हमें बतलाई ये मैं वालक आपका मुझसे ना कुछ छुपाईये एक पागल भेटी ने गुशे में आज हार के कर दिया खायल उसी ने सर पत्तर भार के मैं तुपी नहीं हूँ उसके दिये उपोहार से वो अभी नाधान है इस मतलबी संसार से है बड़ी जिती वो पकली थोड़ी सी नाधान है क्या हूँ मैं उससे हूँ तो मेरी ही संसान है सुनके उनों छोग गई पती के बायान को मैं पार मेरी उस बाबा दयावान को बाली पत्नी पती से ना तेरे अब लगाईये बाला जी की सवामनी खोरन बनवाईये बाला जी से जमामाबने को हम तो जाएंगे सवामनी का ये फूब बाबा को चड़ाएंगे पती पत्नी दोनों ही मंदर की ओर जब बढ़ें हाथ में सोटा लिये हनुमान जी सम्पुख खड़ें देख कर हनुमान जी को अच्छरज में पड़ गएं जोड़ करके हाथ उनके चर्ण में ही गिर गएं हस्त पुष्ट वदन और भुजावलवान थी राम नाम की दुशाला पैन थे हनुमान जी दिव रूप मात पेट लग्व सोटा हाथ मैं आए प्रभू धर्ष देन राम जी के साथ मैं चर्ण शूने के लिए वो दोनों जब आगे बढ़े वो दुख्त प्रभू तो वो दोनों ही पच्ता रहे रोके हो कहने लगे बाला जी छमा कीजिए हो सके तो दर्ष हमें फिर दुबारा दीजिए धन्य है माया तुम्हारी प्रभू दया मान हो अपने ही पैजान पाएं अपने ही भगवान को लाएं सवामनी स्वीकार प्रभू कीजिए अपने सिरी चर्णों में थोड़ी सी जखा दीजिए बाला जी महिमा तुम्हारी बड़ी ही अपार है पूजता है तुमको तभी सारा संसार है पती पतनी बाला जी की भगती में हुए मगन पेरा की गाने लगे बाला जी के त्यारे भजन फिर दिखाओ फिर दिखाओ प्रभू अपने महिमा बन गई फिर सुहादन यहाँ पे